शोईब इब्राहिम और दिपिका ककर की शादी आज कर खबरों में है पहले दोनों की मेंदी और हल्दी सेरिमनी की तस्वीरे खूब वाइरल हुई इसके बाद दोनों की शादी की तस्वीरे भी सामने आई है शादी इसलामिक रीती रिवाजों से हुई है अब दोनों की शादी को लेकर एक और बड़ी खबर सामने आ रही है एक लीडिंग वेब साइट की खबर के मताबिक दिपिका ने शोइप से शादी के लिए अपना धर्म बदल कर इसलाम कबूल लिया है शादी के बाद अब उनका नया नाम होगा फैजा शादी के कार्ट पर भी शोइप के साथ फैजा नाम ही लिखा गया है हलाकि इसे लेकर दिपिका या शोइप की ओर से कोई जानकारी नहीं दी गई है दिपिका के परिवार वालों ने इस बाद से साफ इनकार किया है उनका कहना है कि दिपिका शादी के बाद भी हिंदु ही रहेंगी हलाकि अब वो दिपिका करकर नहीं बलकि दिपिका इबराहिम होंगी उन्होंने फैजा नाम का इस्तमाल सिर्फ इंविटेशन कार्ड्स के लिए किया था दिपिका की शादी का ये कार्ट गाउ में बाटे गए हैं इन पर दिपिका का नाम फैजा लिखा हुआ है वहीं ऐसा भी कहा जा रहा है कि ये दोनों हिंदू रीती रिवाजों के मताबिक साथ फेरे भी लेंगे आपको बता दे कि ओन स्क्रीन एक साथ नजर आने वाले दिपिका और शोईब लंबे वक्त से एक साथ है उनके अफैर के चर्चे भी खूब हुए पहले ससुराल सिमरकाओ और फिर लच बलिये में वो अपने बॉइफ्रेंड शोईब के साथ नजर आई थी फिलाल इस वीडियो में इतना ही टेलिविशन और बॉलिवुद की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं